अगर आप लॉन्ग टर्म में म्यूचुअल फंड से अपने इन्वेस्टमेंट पर 20 परसेंट या उससे ज़्यादा का रिटर्न बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको तरीका बताऊंगा कैसे कम रिस्क लेके 20 परसेंट या उससे ज़्यादा का रिटर्न ले सकते हैं, जिसके लिए हम देखेंगे SBI के Top 3 म्यूचुअल फंड को, जो लोगों की पहली पसंद है। और अगर आप SBI mutual fund में sip शुरू भी करने जा रहे हैं तो भी इस वीडियो को पूरा ज़रूर आप देखें। हेलो एवरीवन, मैं हूं भूपेंद्र और आप देख रहे हैं the tomorrow goal channel. Most important part,
SBI mutual fund top leading AMC house है।
जो 29 जून उन्नीस सौ सतासी से इस्टेब्लिश है और आज के डेट में SBI mutual fund नौ लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ बीस करोड़ का फंड मैनेज कर रही है, जो किसी भी म्यूचुअल फंड एएमसी हाउस से बहुत ही ज़्यादा है। इसके बाद जो दूसरे नंबर पर एएमसी हाउस कंपनी आती है उसका नाम है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड, जो सात लाख सोलह हज़ार आठ सौ सड़सठ करोड़ रुपए का फंड मैनेज कर रही है। तो इससे आपको भी समझ में आ रहा होगा SBI mutual fund अपने देश की सबसे बड़ी कंपनी है, जहां आपको अपनी इन्वेस्टमेंट करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आज के डेट में बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने पैसों पर अच्छी ग्रोथ तो चाहते हैं, बट सही जगह इन्वेस्ट करने से डरते हैं। Most of the people investment के नाम पर बैंक में एफडी कर लेते हैं, कोई गवर्नमेंट स्कीम में इन्वेस्ट कर लेते हैं या फिर पोस्ट ऑफिस या एलआईसी जैसे स्कीम में इन्वेस्ट कर देते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा बैड तरीका है इन्वेस्टमेंट करने का। जहां मैक्सिमम रिटर्न सात से आठ परसेंट साल का मिलता है, वहीं दूसरी तरफ इन्फ्लेशन रेट भी इसी रेट से बढ़ रही है, यानी कि महंगाई भी इसी रेट से बढ़ती जा रही है। आप खुद ही समझने की कोशिश करिए कि जो इंटरेस्ट रेट इस स्कीम से मिल रहे हैं उस इंटरेस्ट रेट से इन्फ्लेशन को बीट नहीं किया जा सकता। इसको और आसानी से समझने की कोशिश करते हैं क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो लोग अक्सर स्किप कर देते हैं। मान लीजिए आज के डेट में आपको एक बुक लेनी है जिसकी कीमत है सौ रुपये, लेकिन वही सेम बुक अगले साल जब आप दोबारा लेने जाएंगे तो वो आपको बुक एक सौ पाँच रुपये या फिर एक सौ आठ रुपये तक की मिलेगी। तो जो आप ऐसे स्कीम में इन्वेस्टमेंट करके जो रिटर्न्स ले रहे हैं उससे कुछ भी चेंज नहीं होने वाला। तो ऐसे में क्या किया जाए जिससे कि आपको मार्केट के अकॉर्डिंग रिटर्न भी मिले, जिससे कि आप इन्फ्लेशन को बीट कर सकें और साथ ही साथ आपका इंपॉर्टेंट पैसा लूज भी ना हो। समझते हैं इसका बेस्ट तरीका क्या है इन्वेस्टमेंट करने का। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप गवर्नमेंट स्कीम में अपने पैसे को इन्वेस्ट बिल्कुल भी ना करें, लेकिन आपको अपने पैसे पर अच्छी ग्रोथ चाहिए तो अच्छी प्लानिंग के साथ इन्वेस्टमेंट करना बहुत ज़रूरी है। तो फॉर एग्जांपल आपकी महीने की इनकम पाँच हज़ार रुपये बचती है सारे एक्सपेंसेस हटा के जो आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं। ये आप लोग अपने मंथली इनकम के हिसाब से प्लानिंग करेंगे। मैंने एक रफली आइडिया लिया है जो एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली इतना इन्वेस्टमेंट करने में सक्षम है। अगर आपकी इनकम कम या ज़्यादा है तो आप उस हिसाब से अमाउंट आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको महीने का कितना इन्वेस्टमेंट करना है। तो पाँच हज़ार रुपये जो आपको इन्वेस्ट करना है जिसमें से 50 परसेंट हिस्सा यानी कि पच्चीस सौ रुपये आप इन्वेस्टमेंट करिए वहाँ जो आपका पसंदीदा गवर्नमेंट स्कीम है। बाकी का बचा हुआ हिस्सा यानी कि पच्चीस सौ रुपये आप इन्वेस्ट करिए म्यूचुअल फंड में, जहाँ आपको कम से कम 15 से 20 परसेंट तक का सालाना रिटर्न मिलेगा बिना किसी झंझट के। ना तो आपको डेली अपना पोर्टफोलियो चेक करना है और ना ही आपको डेली मार्केट वॉच करनी है। इसको मैनेज करने के लिए फंड मैनेजर्स होते हैं जो एएमसी कंपनी हायर करती है। उस म्यूचुअल फंड कंपनी के जो फंड मैनेजर होते हैं वेल एजुकेटेड होते हैं, वो अपने एनालिस्ट के बेस पे हमारे फंड को मैनेज करते हैं और अपने तरीके से इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिससे कि हमें आने वाले टाइम में अच्छी ग्रोथ मिले अपने इन्वेस्टमेंट पे। तो इस प्लानिंग के लिए मैं आपको बताने वाला हूँ SBI के Top 3 म्यूचुअल फंड, जहाँ आपको अपने इन्वेस्टमेंट पर एक टाइम ड्यूरेशन के बाद अच्छी खासी ग्रोथ मिलेगी। तो सबसे पहले समझते हैं SBI के कौन से Top 3 फंड्स हैं जहाँ कम रिस्क के साथ साथ अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। सबसे पहले नंबर पे जो म्यूचुअल फंड है SBI का कॉन्ट्रा फंड है। दोस्तों, इस फंड ने सिंस इंसेप्शन यानी कि जब से फंड लॉन्च हुआ है तब से लेकर अभी तक कंसिस्टेंट 19.99% का एनुअलाइज रिटर्न्स है। और ऐसा नहीं है कि ये फंड को लॉन्च हुए 5 साल या 10 साल हुए हैं। ये फंड 5 जुलाई 1999 को लॉन्च हुआ था, यानी कि पूरे 25 साल हो चुके हैं। 25 साल से कंटिन्यू इस फंड में जो एवरेज रिटर्न्स है 20% का एवरेज रिटर्न्स है। इस फंड का जो लास्ट 5 ईयर का रिटर्न्स है 28.39% का रिटर्न्स है। लास्ट 3 इयर्स का जो रिटर्न है 29.64% का रिटर्न्स है। अगर लास्ट 1 ईयर रिटर्न्स की बात करें तो 47.23% का रिटर्न्स है। दोस्तों, इस फंड का जो एयूएम है यानी कि फंड साइज है 34,366 करोड़ का फंड साइज है। इस फंड की जो अभी करंट एनएवी है 388.16 पैसे की करंट एनएवी है एज ऑन जुलाई 16 2024। इस फंड में जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है sip के रूप में आप हज़ार रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप इस फंड में लमसम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो मिनिमम पाँच हज़ार रुपये से लमसम इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, ये फंड लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही सुटेबल है। अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपका विजन लॉन्ग टर्म का ही होना चाहिए। लॉन्ग टर्म के पर्पज से ही म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें, जिससे कि आपको कंपाउंडिंग इंटरेस्ट का बेनिफिट मिल जाएगा। इस फंड का जो एक्सपेंस रेशो है 0.63% का एक्सपेंस रेशो है। एक्सपेंस रेशो का मतलब ये होता है कि जो हमारा फंड मैनेज किया जाता है कंपनी द्वारा, वो कंपनी हमसे मैनेजमेंट चार्ज लेती है, जो कि 0.63% का है। दोस्तों, दूसरे नंबर पे जो फंड है SBI focused equity fund. इस फंड का जो सिंस इंसेप्शन रिटर्न है 19.21% का सिंस इंसेप्शन रिटर्न है। ये फंड लॉन्च हुआ था 17 सितंबर 2004 को, यानी कि 20 साल पूरे हो चुके हैं इस फंड को। तब से लेके कंसिस्टेंट इस फंड ने 19.21% का कंसिस्टेंट रिटर्न दिया है। लास्ट 5 ईयर रिटर्न्स की बात करें तो 17.4% का रिटर्न्स दिया है। लास्ट 3 इयर्स में 15.53% का एनुअलाइज रिटर्न्स दिया है और लास्ट 1 ईयर रिटर्न्स की बात करें तो 30.67% का रिटर्न्स दिया है। इस फंड का भी जो करंट एयूएम यानी कि फंड साइज है 35,013 करोड़ रुपए का फंड साइज है।
और इस फंड की जो भी करंट एनएवी प्राइस है तीन सौ बत्तीस रुपये पैंतीस पैसे की है। इस फंड में जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है sip के रूप में आप पाँच सौ रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं और अगर लमसम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पाँच हज़ार रुपये से लमसम इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। इस फंड का जो एक्सपेंस रेशो है zero point seven four percent का एक्सपेंस रेशो है। अब हमारे लिस्ट में जो अगला म्यूचुअल फंड है SBI का स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड है। इस लिस्ट में स्मॉल कैप चूज करने का क्या रीजन है आगे वीडियो में आपको समझ में आ जाएगा। अभी समझते हैं कि इस फंड ने जो सिंस इंसेप्शन रिटर्न्स दिया है 21.29% का सिंस इंसेप्शन रिटर्न्स दिया है। लास्ट फाइव ईयर में 27.62% का एनुअलाइज रिटर्न्स दिया है। अगर लास्ट थ्री इयर्स रिटर्न्स की बात करें तो 23.84% की एनुअलाइज रिटर्न्स है और लास्ट 1 ईयर में 41.79% का एनुअलाइज रिटर्न्स दिया है। यानी कि अगर किसी ने इस फंड में एक साल पहले एक लाख रुपए लमसम इन्वेस्ट किया होता तो आज के डेट में वैल्यू बढ़ के एक लाख बयालीस हज़ार रुपये के आसपास की हो जाती। दोस्तों, ये फंड लॉन्च हुआ था 9 सितंबर 2009 को, तकरीबन 15 साल पूरे हो चुके हैं इस फंड को। इस फंड का जो एयूएम यानी कि फंड साइज है 30,835 करोड़ का फंड साइज है। इस फंड की जो अभी करंट एनएवी है एक सौ अस्सी रुपये इकतालीस पैसे की करंट एनएवी है। इस फंड में जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है sip के रूप में आप पाँच सौ रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं और लमसम इन्वेस्टमेंट का जो ऑप्शन है इस फंड में अभी के लिए बंद किया गया है। यानी कि अगर इस फंड में आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो सिर्फ sip के जरिए ही इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इस फंड की जो भी एक्सपेंस रेशो है 0.65% का एक्सपेंस रेशो है। दोस्तों, स्मॉल कैप फंड चूज करने का जो रीज़न है, बेसिकली स्मॉल कैप फंड में जो इंटरेस्ट होता है वो काफ़ी ज़्यादा मिलता है क्योंकि वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। अगर तीनों म्यूचुअल फंड के सिंस इंसेप्शन रिटर्न को कैलकुलेट किया जाए तो एवरेज जो निकल के आएगा 20.16% का एवरेज रिटर्न्स आएगा। अब ये तीन फंड तो आपको समझ में आ गए। अब समझना ये ज़रूरी है कि जो ढाई हज़ार रुपये हमें म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है जिससे कि हमारे फंड पे अच्छा बैलेंस भी रहे और रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छा मिले। दोस्तों, आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि जो तीनों म्यूचुअल फंड है, तीनों का जो फंड साइज है यानी कि एयूएम है तीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का है। यानी कि ये भी एक अच्छी बात है कि इतना ज़्यादा फंड है इस म्यूचुअल फंड्स के पास, आने वाले टाइम में अपने इन्वेस्टमेंट पर किसी भी तरीके का कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो दोस्तों, हमें जो ढाई हज़ार रुपये महीने की sip करनी है उसमें से हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट करिए कॉन्ट्रा फंड के अंदर, हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट करिए फोकस इक्विटी फंड के अंदर और बचा हुआ जो पाँच सौ रुपये है उसको आप स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट करिए। टोटल आपका ढाई हज़ार रुपये जो इन्वेस्टमेंट है वो तीन म्यूचुअल फंड में डाइवर्ट हो गया। दोस्तों, म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट एक रिस्की इन्वेस्टमेंट ज़रूर होता है, लेकिन अगर अपने पैसों को ग्रो करना है तो इस तरीके से प्लानिंग करके आप अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप इसी फंड में इन्वेस्ट करिए और ना ही मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन है कि आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना है, क्योंकि जितने भी नंबर्स और रिटर्न्स मैंने बताए हैं सारे पास्ट के रिटर्न्स हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि पास्ट में जो कंपनी ने परफॉर्म किया है आने वाले टाइम में भी सेम परफॉर्म करेगी।
हो सकता है कि इससे अच्छा परफॉर्म करे या हो सकता है कि इससे अच्छा परफॉर्म ना करे, क्योंकि समटाइम्स ऐसा होता है म्यूचुअल फंड में कि जो रिटर्न्स होते हैं वो नेगेटिव होते हैं, लेकिन किसी साल ऐसे रिटर्न्स भी आ जाते हैं जो बहुत ही ज़्यादा होते हैं और चौंकाने वाले होते हैं। तभी एवरेज रिटर्न्स पंद्रह साल, बीस साल और पच्चीस साल के निकल के आते हैं। तो इसीलिए म्यूचुअल फंड में आप शॉर्ट टर्म के लिए कभी भी मत आइए। आप जब भी इन्वेस्ट करें म्यूचुअल फंड में तो लॉन्ग टर्म का विजन रखें, क्योंकि लॉन्ग टर्म में एक एवरेज रिटर्न्स अच्छा खासा मिल जाता है। अब एक sip कैलकुलेटर के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं कि इन तीनों फंड में जो पैसे हमने ढाई हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए, अगर हमें बीस परसेंट का एवरेज रिटर्न्स मिलता है तो आने वाले एक टाइम ड्यूरेशन के बाद हमें कितनी वैल्यू मिल सकती है। तो ढाई हज़ार रुपये जो महीने की sip है, इसको अगर आप कंटिन्यू पंद्रह साल तक रखते हैं, जिस पे एक्सपेक्टेड रिटर्न्स हम मान के चलते हैं कि ट्वेंटी परसेंट तक का एक्सपेक्टेड रिटर्न्स मिल जाएगा। पंद्रह साल में जो टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, चार लाख पचास हज़ार रुपये का टोटल इन्वेस्टमेंट होगा, जिस पे एस्टिमेटेड रिटर्न्स मिलेगा तेईस लाख पचासी हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये का। टोटल वैल्यू हमारे इन्वेस्टमेंट के साथ अट्ठाईस लाख पैंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये की बनेगी। अगर पाँच साल और इन्वेस्टेड रहते हैं इसी फंड में, यानी कि पंद्रह साल के जगह पे बीस साल तक कंटिन्यू इन्वेस्टेड रहते हैं, बीस साल में टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा आपका छः लाख रुपए का। एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा तिहत्तर लाख तीन हज़ार छः सौ अंठानवे रुपये का। फाइनल वैल्यू हमारे इन्वेस्टेड अमाउंट के साथ seventy nine lakh three thousand six hundred ninety eight rupees की बनेगी। दोस्तों, म्यूचुअल फंड के कंपाउंडिंग के पावर को समझने की कोशिश करो कि जो बीस साल में अस्सी लाख रुपए के आसपास की वेल्थ मिल रही थी, सिर्फ पाँच साल और इन्वेस्टेड रहने पे, यानी कि पच्चीस साल तक अगर इन्वेस्टेड रहते हैं तो कितनी वैल्यू बनती है। पच्चीस साल में जो टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा सात लाख पचास हज़ार रुपये का टोटल इन्वेस्टेड होगा। एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा दो करोड़ आठ लाख सोलह हज़ार सात सौ सत्तर रुपये का। फाइनल वैल्यू जो मिलेगी हमारे इन्वेस्टेड अमाउंट के साथ दो करोड़ पंद्रह लाख छियासठ हज़ार सात सौ सत्तर रुपये की। ये फाइनल वैल्यू होगी। के ऊपर टेन परसेंट का long term capital gain tax deduction होगा। एक लाख रुपए की जो ग्रोथ होती है उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता है। एक लाख से ऊपर का जो रिटर्न होता है उसके ऊपर टेन परसेंट का long term capital gain tax लगता है। तो म्यूचुअल फंड में एक लॉन्ग टर्म का विजन रखिए। बीस साल में जो अस्सी लाख रुपए मिल रहे थे, पच्चीस साल में वहीं आपको दो करोड़ रुपए तक की वैल्यू मिल रही है। दोस्तों, अगर यही सेम इन्वेस्टमेंट यानी कि ढाई हज़ार रुपये किसी गवर्नमेंट स्कीम में इन्वेस्ट करते पच्चीस साल के लिए, जहाँ पे आठ परसेंट तक का मैक्सिमम रिटर्न्स मिलता, हो सकता है कि इससे कम भी मिलता, लेकिन हम मैक्सिमम आठ परसेंट तक का रिटर्न्स लेके चलते हैं। आठ परसेंट एनुअलाइज रिटर्न्स के हिसाब से सेम अमाउंट जो इन्वेस्ट कर रहे हैं उसके ऊपर आपको तकरीबन पैंसठ से छियासठ लाख रुपए तक की वैल्यू बनती और म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से आपको तीन से चार गुना तक का ग्रोथ मिल रहा है। तो किसी गवर्नमेंट स्कीम में सारे पैसे इन्वेस्ट करने से अच्छा है कि फिफ्टी परसेंट आप गवर्नमेंट स्कीम में आप इन्वेस्ट करिए जहां आपको सेफ लगता है, और फिफ्टी परसेंट अमाउंट आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करिए जहां पे एक अच्छा रिटर्न्स मिलेगा, जिससे कि आप इन्फ्लेशन को बीट कर सकते हैं और आने वाले टाइम में आपके पास एक अच्छा खासा वेल्थ बन सकता है। और अगर आप डिसाइड कर लेते हैं कि आप म्यूचुअल फंड से नहीं निकलते हैं, पाँच साल और इन्वेस्ट कर लेते हैं, यानी कि पच्चीस साल के जगह पे तीस साल तक इन्वेस्टेड रहते हैं, Can you believe it, तीस साल में आपने नौ लाख रुपए सिर्फ इन्वेस्ट किया, सिर्फ नौ लाख रुपए इन्वेस्टमेंट अमाउंट के सामने पाँच करोड़ पचहत्तर लाख रुपए का एस्टिमेटेड रिटर्न्स मिलेगा। टोटल वैल्यू आपके इन्वेस्टेड अमाउंट के साथ पाँच करोड़ चौरासी लाख दो हज़ार चार रुपये की होगी। हालांकि तीस साल एक लॉन्ग पीरियड है, लेकिन अगर आप एक यंग एज में हैं तो आप इस तरीके से अपनी प्लानिंग करिए और याद करेंगे किसी की वीडियो से आप मोटिवेट होकर इस तरीके से आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किए थे। अगर आप यंग हैं, डिसिप्लिन के साथ आप बीस साल पच्चीस साल के लिए इन्वेस्टेड रह सकते हैं, तो मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट तरीका इन्वेस्टमेंट करने का, किसी एक जगह इन्वेस्ट करने से अच्छा है कि आप इस तरीके से इन्वेस्टमेंट करिए जहाँ आपका फिफ्टी परसेंट पैसा आपका सेफ है, इमरजेंसी के टाइम पे आप निकाल भी सकते हैं और फिफ्टी परसेंट अपना इन्वेस्टमेंट अमाउंट कंटिन्यू रखिए एक लॉन्ग टाइम के लिए। I hope मेरे इस वीडियो से आप रिलेट कर पा रहे हो और इन्वेस्टमेंट प्लानिंग कैसे करनी है इसमें भी आपकी हेल्प हो गई। दोस्तों पहली बार देख रहे हैं मेरे वीडियो को तो The Tomorrow Goal चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे मोटिवेट करने के लिए मेरे वीडियो को लाइक भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।